iPhone 14 Pro review after 30 days. Hey guys, my name is Mohit and welcome to my channel. And ये है iPhone 14 Pro जिसको मैं पिछले लास्ट 30 डेज से यूज़ कर रहा हूँ। काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कि मैंने इसमें नोटिस करी हैं, काफ़ी सारे अपग्रेड्स हैं जो कि हमको पिछले 13 Pro से ज़्यादा देखने को मिलते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे iPhone 14 Pro की और करेंगे इसका in depth review after 30 days. मैं अपना ओपिनियन शेयर करूंगा कि क्या आपको इस फोन को लेना चाहिए या फिर नहीं, एंड अगर आपके पास iPhone 13 Pro है तो क्या आपको इसमें अपग्रेड करना चाहिए कि नहीं। तो हर एक चीज़ को इन डेप्थ में बात करेंगे, तो बिना टाइम वेस्ट किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। शुरुआत करते हैं इस फोन की प्राइस से। तो जहां iPhone 13 Pro पिछले साल मिलता था एक लाख बीस हजार रुपए से स्टार्टिंग, एंड इसका प्राइस है एक लाख तीस हजार, यानी कि टेन थाउजेंड से इंक्रीज कर दिया गया है इनका प्राइस। एंड मुझे नहीं पता क्या रीजन है, बट हाँ इसके लिए आपको ज्यादा पैसा पे करना पड़ेगा। अब अगर बात करूँ इसके डिजाइन की, तो यहाँ पे आपको सेम स्टेनलेस स्टील वाला डिजाइन ही मिल रहा है जो कि पिछले साल वाले फोन में मिल रहा था। बैक साइड भी आपको ग्लास बैक देखने को मिल जाता है जो कि मैट टेक्सचर के साथ आता है, एंड ग्लॉसी कैमरा मॉड्यूल मिल जाता है। सिर्फ यहाँ पे इन दोनों के कैमरा मॉड्यूल के साइज का डिफरेंस मिल जाता है। iPhone 14 Pro के लेंसेज को थोड़ा सा बड़ा कर दिया गया है एंड सामने की तरफ पे as it is same ceramic shield वाला डिस्प्ले मिल जाता है। तो यहाँ पे कोई भी ऐसा बड़ा अपग्रेड नहीं मिल रहा है आपको डिजाइन के मामले में। अगर आपके हाथ में ये वाला फोन है तो सामने वाले को पता तक नहीं चलेगा कि ये 13 Pro है या फिर इसने 14 Pro में अपग्रेड करा हुआ है। इसके अलावा थोड़ा थोड़ा कलर में डिफरेंस देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये ग्रेफाइट ब्लैक है एंड यहाँ पे ये है स्पेस ब्लैक कलर। इन दोनों के डिजाइन में जो मेनली डिफरेंस है वो इनके फ्रंट में है। iPhone 14 Pro में अब आपको Dynamic Island मिल जाता है, जहां पे पहले आपको नॉच देखने को मिलता था। ऑल्सो iPhone 14 Pro की जो स्क्रीन है इस ये भी थोड़ी सी ज्यादा आपको देखने को मिलेगी, यानी कि जो आपका स्क्रीन साइज है वो हल्का हल्का इंक्रीज कर दिया गया है, जो उनके बॉर्डर्स हैं इनको कम कर दिया गया है। ये वाला डिफरेंस काफी छोटा सा है, ये शायद आपको नोटिस हो या ना हो, लेकिन एक डिफरेंस है जो कि आपको जरूर से नोटिस होगा, वो है इन दोनों का डिस्प्ले साइज। यहाँ पे जो नॉच है ये स्क्रीन के सबसे ऊपर की साइड पे है एंड ये जो पिल शेप का Dynamic Island है ये स्क्रीन के अंदर ही देखने को मिलता है। अगर आप इन दोनों को साइड बाय साइड देखोगे तो आपको पता चलेगा iPhone 14 Pro का जो Dynamic Island है वो स्क्रीन को ज्यादा इंटरप्ट करता है एज कंपेयर टू इस नॉच के। जब भी आप वीडियोस वगैरह देखते हो तो वो एकदम बीच में आपको देखने को मिलेगा कटआउट, एंड ये जो नॉच था ये फिर भी थोड़ा सा साइड में रहता था, लेकिन ये जो कटआउट है ये आपको आंखों में हल्का सा खल सकता है। तो यहाँ पे आपको हल्का सा एक्सपीरियंस में डिफरेंस मिलेगा। बाकी जितना नॉच परेशान करता था उतना ये भी करेगा। अब तो आदत सी हो गई है नॉच की, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, बाकी ठीक है। इसके अलावा अगर बिल्ड की बात करूं तो काफी ज्यादा मजबूत फोन है ये। अगर आप इसको काफी ज्यादा रफ भी यूज करते हो तो भी बहुत अच्छे तरीके से सर्वाइव कर जाएगा। डिस्प्ले बहुत ज्यादा मजबूत है, ऐसा जल्दी टूटने वाला डिस्प्ले नहीं है एंड ओवरऑल एक काफी अच्छा मट्ठर फोन बोल सकते हो आप इसको। हाँ, लेकिन इसका एक माइनस पॉइंट है, स्टेनलेस स्टील फ्रेम होने की वजह से आपको जो यहाँ फिंगरप्रिंट देखने को मिलेंगे वो बहुत ज्यादा मिलेंगे एंड ये कई बार इरिटेट कर देते हैं। ऑल्सो ये फोन ना बहुत ज्यादा हैवी फील होता है। अगर आपके पास iPhone 13 Pro Max या 14 Pro Max है तो वो आप उठाओगे तो वो आपको इतना ज्यादा भारी नहीं लगेगा। ये जो छोटे फोन है 6.1 इंचेस वाले फोन है प्रो फोन्स, ये आपको जरूर से काफी ज्यादा हैवी लगते हैं। मे बी शायद ये बड़ा साइज होने की वजह से वेट जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है एंड ये छोटा फोन होने की वजह से शायद इतना ज्यादा हैवी फील होता है। लेकिन सीरियसली ये छोटे वाले प्रो फोन्स ना काफी हैवी फील होते हैं एज कंपेयर टू बड़े वाले फोन्स के। अब बात करें अगर इसके डिस्प्ले की, तो यहाँ पे आपको 6.1 इंचेस का सुपर रेटिना XDR आर डिस्प्ले मिल जाता है एंड जो कि एक प्रो मोशन डिस्प्ले है एंड ओलेड डिस्प्ले है। इसमें एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है, डॉल्बी विजन का सपोर्ट मिल जाता है। तो हाँ, नो डाउट ये दी बेस्ट डिस्प्ले है in any smartphone. And also इसमें आपको इस बार ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का सपोर्ट मिल जाता है जो कि अभी तक के किसी भी दूसरे आईफोन में नहीं मिलता था आपको। तो ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा हो जाता है जो कि ऑलवेज ऑन डिस्प्ले यूज करना चाहते हैं एंड काफी अच्छे तरीके से उन्होंने इंप्लीमेंट किया है इस चीज को। जब ये ऑलवेज ऑन पे जाता है तो वन हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट देता है। ऑल्सो इसका ऑलवेज ऑन डिस्प्ले काफी डिफरेंट है दूसरे किसी ऑलवेज ऑन डिस्प्ले से, क्योंकि ये वॉलपेपर को एकदम डिम सा कर देता है एंड काफी अच्छा सा एक इफेक्ट क्रिएट करता है जो कि काफी लोगों को बहुत पसंद है एंड काफी लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं है। एंड पर्सनली मैं अपना बताऊं तो मैं भी इस वाले फीचर को जो है वो ऑफ ही रखता हूं, because मुझे ऐसा लगता है कि ये बहुत ज्यादा बैटरी कंज्यूम करता है। और सिर्फ बैटरी के कारण नहीं, दूसरा रीजन ये भी है कि मैं जब भी इस फोन को देखता हूँ and always on display on रहता है तो मुझे ऐसा लगता है कि मेरा फोन जो है वो चालू छूट गया है। फिर मैं दबा के देखता हूँ तो वो डिस्प्ले ब्राइट हो जाता है, तो फिर पता चलता है कि नहीं यार ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे था। तो कई बार मैं कंफ्यूज हो जाता हूँ कि यार ये ऑलवेज ऑन डिस्प्ले है या फिर मेरा फोन चालू रह गया है। तो ये एक बड़ी सी कंफ्यूजन होती है जिसके कारण मैं इस वाले फीचर को ऑफ ही करता हूँ और जो बैटरी एक्स्ट्रा मिल जाती है तो वो अलग। बाकी इसके डिस्प्ले में आपको Dynamic island मिल जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का है। यहाँ पे जो आपको डिस्प्ले एनिमेशंस देखने को मिल जाते हैं, किसी से कॉल पे बात करो तो वो जो अलग अलग एनिमेशंस देखते हैं, जब आप बात कर रहे हो तो तब किसी और कलर से वो इंडिकेट करता है, जब सामने वाला बात कर रहा होता है तब अलग कलर से इंडिकेट करता है। तो ये बहुत ही कमाल के फीचर्स लग जाते हैं। बाकी इसके अलावा चार्जिंग पे लगाते हो, एयरपॉड्स कनेक्ट करते हो, ये सारी चीजों पे ये अलग अलग एनिमेशंस देता है। ऑल्सो इसको आप एक मिनी डॉक की तरह भी यूज कर सकते हो लिमिटेड ऐप्स में, और वहां से आप डायरेक्टली ऐप स्विच कर सकते हो। तो ये बहुत ही अच्छा कमाल का फीचर हो जाता है। लेकिन इतने कमाल के फीचर डालने के बाद यहाँ पे आपको काफी सारे बग्स भी देखने को मिलते हैं। तो चलो अब बात कर लेते हैं इसके Chipset की। यहाँ पे आपको ए सिक्सटीन बायोनिक चिप मिल जाती है जो कि एकदम नई चिप है एप्पल की तरफ से एंड नो डाउट जो Chipset है बहुत ही ज्यादा कमाल का है। लेकिन iOS 16 अभी इतना ज्यादा ऑप्टिमाइज नहीं है इसमें। हाँ, अभी अभी कल परसों एक अपडेट आया है iOS 16.1 का, इसके बाद कुछ बग्स हमें कम देखने को मिल रहे हैं। इससे पहले तो भाई बहुत सारे बग्स देखने को मिल रहे थे। फोन आपका लैंडस्केप ओरिएंटेशन में लॉक हो जा रहा था, कभी ब्लैकआउट हो जा रहा था फोन, तो ऐसे काफी सारे बग्स जो है वो देखने को मिल रहे थे हमें फोन में। लेकिन अब iOS 16.1 के बाद आपको ये बग्स हैं काफी कम हो चुके हैं। बाकी अगर मैं बात करूँ इसके प्रोसेसर की तो बहुत ज्यादा कमाल का प्रोसेसर है। हमने iPhone 13 Pro और 14 Pro को पूरा ही कंपेयर किया। अगर वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर इधर आई बटन में क्लिक करके वो वाला वीडियो देख लेना। अगर इसको Gaming के लिए देख रहे हो तो भाई ले सकते हो, इसको आंख बंद करके ले सकते हो। गेम्स में आपको 90 120 FPS का ऑप्शन मिल जाता है जिसकी वजह से Gaming एक्सपीरियंस काफी ज्यादा स्मूथ हो जाता है। एंड अगर बात करूं हीटिंग की तो हाँ, iPhone 14 Pro में अभी मुझे Gaming करते वक्त तो ऐसा कुछ नहीं फील हुआ है, लेकिन जब भी मैं कैमरा यूज करता हूँ एंड कैमरा मेरा ऑन रह जाता है गलती से, तो वहां पे मेरा फोन जो है वो हीट होने लगता है। तो कहीं कहीं मुझे इसका हीट मैनेजमेंट ना इतना अच्छे तरीके से मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। बाकी ये कि अगर मैं गेम वगैरह खेला हूँ तो अभी तो फिलहाल मुझे कोई ऐसी हीटिंग नहीं देखने को मिल रही है। अभी जो मौसम है ये भी काफी ज्यादा ठंडा हो चुका है तो उसका भी कहीं ना कहीं फोन के ऊपर असर पड़ता है। लेकिन अगर आप किसी ऐसे गर्म एरिया में रहते हो जहाँ पे आप काफी ज्यादा गर्मी है तो फिर ये चीज आपको दिक्कत कर सकती है। मे बी शायद अपडेट्स के बाद ये चीज रिजॉल्व हो जाए, लेकिन अभी हाँ चार्जिंग के वक्त वगैरह ये हीट वगैरह नहीं होता तो ये बहुत अच्छी बात हो जाती है। अब अगर बात करूँ इसके कैमरा की तो इसमें आपको एक 48 मेगापिक्सल।
का प्राइमरी लेंस मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का आउटपुट प्रोवाइड करता है। जब भी आप 48 मेगापिक्सल की एक फोटो क्लिक करना चाहते हो, सिंपली इस रॉ वाले बटन पे क्लिक करो एंड जो भी आप फोटो क्लिक करोगे वो 48 मेगापिक्सल की हाई रेजोल्यूशन की पिक प्रोवाइड करेगा आपको एंड ये बहुत ज्यादा क्लियर होती है। लेकिन मुझे मेन एडवांटेज ये नहीं लगा, आईफोन के 12 मेगापिक्सल में भी बहुत कमाल की फोटोज आ जाती हैं। इसका जो मुझे मेन एडवांटेज लगा वो ये था कि इसमें हमको एक एडिशनल लेंस मिल जाता है, यानी कि जहां पहले आपको 1x के बाद सीधा 3x का ऑप्शन मिलता था, लेकिन 48 मेगापिक्सल वाले लेंस के कारण आपको अब 2x का भी ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल का होता है। अगर आप इसको डिजिटल जूम करते हो ना तो आपके पिक्सल फटने लगते हैं एंड जो क्वालिटी है ओवरऑल इमेज की वो गिर जाती है। लेकिन अब आपको यहाँ पे आपके पास 2x का ऑप्शन मिल जाता है। पहले क्या होता था, या तो बहुत ज्यादा पास से ऑब्जेक्ट की क्लिक करनी पड़ती थी या तो बहुत एकदम दूर का क्लिक करता था, लेकिन अब आपको इन दोनों के बीच का 2x का एक लेंस मिल जाता है। बेसिकली ये क्या करता है, 48 मेगापिक्सल की एक फोटो क्लिक करता है एंड उसको बीच से क्रॉप करके एक दूसरा लेंस क्रिएट किया है इन्होंने। तो ये मुझे बहुत ज्यादा कमाल का फीचर लगा। इसके अलावा अगर मैं ओवरऑल फोटोज की क्वालिटी बताऊं तो हाँ, बहुत हल्का फुल्का आपको इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहे हैं, हल्के फुल्के चेंजेस हैं। कोई कोई इमेजेस तो आईफोन 13 Pro ने ज्यादा अच्छी क्लिक करी हुई है iPhone 14 Pro से। तो ओवरऑल मैं बोलूंगा कि भाई दोनों बराबर ही हैं फोटो क्वालिटी की अगर बात करूं तो। बाकी यहाँ पे आपको जो एक्स्ट्रा लेंस मिल रहा है कमाल की बात हो जाती है। ऑल्सो 48 मेगापिक्सल भी एक ह्यूज अपग्रेड हो जाता है। इसके अलावा अगर कैमरा मोड्स की बात करूं तो आपको एक अपग्रेड इसके सिनेमैटिक मोड में मिल जाता है। अब आप इसमें 4K में 30 एंड 24 FPS पे सिनेमैटिक मोड रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि बहुत कमाल की बात हो जाती है। साथ के साथ आपको एक एक्शन मोड मिल जाता है जो कि बहुत ही ज्यादा कमाल लेवल की स्मूथनेस प्रोवाइड करता है। आपके गिम्बल का काम एकदम खत्म सा कर देगा। बेसिकली ये 2.5K में रिकॉर्ड करता है, रिकॉर्ड ये 4K में ही करता है, लेकिन ये इसको क्रॉप कर देता है 2.5K में ताकि आपको एकदम स्मूथ और स्टेबल शॉट मिल सके। तो iPhone 14 Pro का ये वाला फीचर मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। अब अगर बात करूँ इसके फ्रंट कैमरा की, तो यहाँ पे फ्रंट कैमरा में आपको ऑटो फोकस का ऑप्शन मिल जाता है, जो कि बहुत कमाल की बात हो जाती है, because आजकल बैक कैमरा से ज्यादा लोग फ्रंट कैमरा यूज करते हैं because reels वगैरह बनानी होती है। तो ये बहुत अच्छा अपग्रेड हो जाता है एप्पल की तरफ से। एंड फ्रंट में आप 4K 60 FPS पे वीडियो भी रिकॉर्ड कर सकते हो, जो कि पहले भी कर सकते थे, लेकिन अब ऑटो फोकस के साथ करोगे तो नेक्स्ट लेवल परफॉर्मेंस आएगी। तो चलो अब एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करते हैं जो कि अभी नए नए इंट्रोड्यूस हुए हैं iPhone 14 Pro में। तो पहला फीचर है क्रैश डिटेक्शन। ये फीचर बहुत ज्यादा कमाल का है। अगर बाय चांस आपका कार एक्सीडेंट हो जाता है तो एप्पल वॉच इसको डिटेक्ट कर लेगी एंड आपके इमरजेंसी कॉन्टेक्ट्स तक आपकी लोकेशन पहुंचा देगी, उनको कॉल कर देगी ताकि आप तक मदद जल्द से जल्द पहुंच सके, जो कि मेरे सबसे बहुत कमाल का फीचर हो जाता है। लेकिन अगर आपके पास आईफोन 13 Pro पहले से है और आपने एप्पल वॉच सीरीज 8 या एप्पल वॉच अल्ट्रा या फिर सीरीज SE ली है तो आपको इस रीजन से 14 Pro में अपग्रेड करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वॉच में भी आपको सेम फीचर देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत कमाल की बात हो जाती है एंड आपको अपग्रेड नहीं करना पड़ेगा। इसके अलावा आपको एक फीचर मिल जाता है सैटेलाइट SOS feature. ये फीचर अभी फिलहाल में यूएस और कनाडा में मिलता है एंड दूसरे किसी रीजन में अभी ये जो फीचर है ये ये सपोर्टेड नहीं है। तो अब इस फीचर के बारे में क्या ही बात करें, बाकी यही है कि आप अगर किसी ऐसे एरिया में चले जाते हो यहाँ पे आपको नेटवर्क कनेक्टिविटी नहीं है तो आप डायरेक्ट सैटेलाइट से कॉन्टैक्ट कर सकते हो अपने इमरजेंसी कॉन्टैक्ट्स को, एंड सेम चीज़ है कि उनको लोकेशन वगैरह सेंड कर सकते हो ताकि आप तक मदद आ सके। तो ये भी एक अनदर एडवांटेज हो जाता है। तो चलो अब बात कर लेते हैं Conclusion की। अगर आपके पास आईफोन 12, आईफोन 13 ये वाले फोन्स हैं और आप अपग्रेड करने की सोच रहे हो, 14 Pro में आपका इतना बजट है तो बिल्कुल आप ले सकते हो। देखो Dynamic island का जो ओवरऑल फील है ना बहुत कमाल का है। साथ ही साथ अगर फोटोग्राफी वीडियोग्राफी के लिए जा रहे हो ना तो मैं बोलूंगा जा सकते हो iPhone 14 Pro की तरफ, क्योंकि वहां पे जो आपको एक एडिशनल लेंस मिल रहा है ये बहुत ज्यादा कमाल का हो जाता है। लेकिन अगर आप Gaming वगैरह के लिए सोच रहे हो तो मैं बोलूंगा अगर आप आईफोन 13 Pro की तरफ जा सकते हो तो बहुत कमाल की बात हो जाती है, because आपके चालीस पचास हजार सेव भी हो जाएंगे और आपको ऑलमोस्ट सेम चीज ही मिल रही है। किसी भी फोन को परचेज करने से पहले ऊपर आई बटन पे क्लिक करके इन दोनों का कंपेरिजन जरूर से देख लेना ताकि आपको और क्लियर हो सके कि आपको किस वाले फोन की तरफ जाना चाहिए। बाकी अगर आपके पास iPhone 13 Pro पहले से है और आप सोच रहे हो iPhone 14 Pro में अपग्रेड करने का, तो मैं बिल्कुल भी रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आपके पास iPhone 13 Pro है तो भाई अगले साल से पहले कोई भी फोन मत लेना। जब आ जाएगा iPhone 15 Pro तब के लिए सोच लेना। और कोई भी फोन आप लेते हो तो मेरा रिकमेंडेशन यही होता है कि एटलीस्ट उसको दो साल तक यूज करो, और कर सकते हो तो तीन साल तक भी करो, क्योंकि आईफोन से भाई बहुत लंबे लंबे टाइम तक आपको अपडेट्स मिलते रहेंगे और बहुत कमाल की परफॉर्मेंस भी मिलती रहेगी। आज से तीन चार साल पहले लॉन्च हुआ था आईफोन टेन are, लेकिन उसको आज उठा के आप अगर यूज करते हो तो वो भी बहुत कमाल का फोन है। हाँ, रिफ्रेश रेट वगैरह थोड़ा कम है, एलसीडी डिस्प्ले है, लेकिन फिर भी अगर आप एज अ परफॉर्मेंस उसको देखोगे, उसमें Gaming करोगे ना भाई, तो वो भी बहुत मक्खन की तरह चलता है। अगर 13 Pro है आपके पास तो 14 Pro में बिल्कुल मत जाना। हाँ, आईफोन 13 12 से मैं क्यों बोल रहा हूँ जाने को, सिक्सटी हर्ट्ज से वन ट्वेंटी हर्ट्ज में आओगे ना तो वो जो डिफरेंस है वो बहुत ज्यादा अलग, बहुत अलग से ही फील हो जाता है। तो ओवरऑल Conclusion यही है, अगर iPhone 13 Pro है आपके पास तो 14 Pro में आने की जरूरत नहीं है। इसके पहले का कोई आईफोन है और आपके पास इतना बजट है, इतना पैसा है, आना चाहते हो तो आ सकते हो, लेकिन iPhone 13 Pro को इग्नोर मत करना क्योंकि वो बहुत कम प्राइस में आपको ग्लोबल मिल सकता है 90 टू 95,000 के बीच में। तो गाइस ये था आज का हमारा वीडियो। I hope ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आए तो please that like button, channel subscribe करो, हिट the bell icon ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो मैं मिलता हूँ उससे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।